जल ही जीवने आप बिना पानी के जिन्दा रह सकते हैं? नहीं न? मैं भी नहीं रह सकती. अगर आप चाहते हैं कि मैं हरी-भरी रहूं और आपको अच्छी फसल दूं तो आपको भी मेरी समय समय पर सिचाई और निकौनी करनी पड़ेगी. अब आप सोच रहे होंगे कि सिचाई ये कौनसी बड़ी बात है? जो मैं आपको बता रही हूँ, वो बड़ी बात है. जैसे आपको जितनी प्यास लगती है, आप उतना ही पानी पीते होना, मुझे भी मेरी जरूरत के हिसाब से ही पानी चाहिए होता है. जरूरत से कम या जरूरत से जादा पानी से हमेशा नुकसान ही होता है. इससे पहले कि मैं आपको सिचाई और निकौनी के बारे में बताऊं, चलिए एक बार फिर से देखते हैं कि मेरी खेती में आपको किन-किन चरणों से होकर गुजर्णना पड़ता है. चलिए सबसे पहले देखते हैं कि दीदी को पिछली वीडियो पौधों को जर से उखाणना और खेत में रोपाई की कितनी बाते याद है. भाया, पहली बात यह है कि मिर्ची को पौधे को निकालने समय खुरपी को कम से कम दो इंच अंदर लगाना चाहिए. दूसरा, पौधे निकालने के बाद भीजा मीत्र के घोल में आधे घंटा ढखके रखना चाहिए. तिसरा, मिर्ची का पौधे को उसी दिन लगाना चाहिए. चोथा, यह है भाया, पौधे को आधे इंच गहराई लगाना चाहिए और पौधे का पौधे दूरी दो फिट होना चाहिए. देखा आपने? दीदी को पिछली वीडियो की सभी बातें आधे हैं. आपको भी आधे हैं ना? चलिए अब मैं आपको बताती हूँ मेरी सिचाई और निकौनी का सही समय और सही तरीका क्या है? भाया हमें दियान डखते हैं निकौनी के समय खर पतवार जब बड़ा हो जाता है तो इसको पहर निकाल देते हैं या छोटा राता है तो इसी मिटी में मिला देते हैं. हाँ दिदी आइसा करने से कुछ दीनों के बाद वह खाद बन जाता है और पौधों को पोशन मिलता है. हाँ भाया मिटी भुरभुरा हो जाने के बाद हवा और पौनी जर्तक आसानी से पहुँच जाता है. यहां वीडियो रोग कर चर्चा करें. अगर खर पतवार बड़ा हो तो उसे काट कर बाहर फेक दें और अगर छोटा हो तो उसे काट कर वहीं मिटी में दबा दें. ऐसा करना क्यूं जरूरी है? बिल्कुल दीदी निकवनी करने के बाद ही सिचाइक करनी चाहिए. आपका पूरे खेत निकवनी हो चुकी है. देखिए तो कितना सुंदर लगता है. हाँ भया हमें बहुत इसको देखभाल करते हैं गर्मी के समय में पौच या साथ दिन में सिचाइक करते रहते हैं. हाँ दीदी गर्मी के मोसम में पौच से साथ दिन और जारे के मोसम में दस से बारे दिन एक बार जरूर सिचाइक कर देनी चाहिए. हाँ भया बरसात के मौसम में जवरत के हिसाब से हम सिचाई करते हैं दो दिन पहले बारिज पर चुकिया है हमें अभी सिचाई नहीं करेंगे क्योंकि खेत में नमी है बिलकुल दिदी सिचाई का समवंद सीधा मिर्च की उत्पादन से होता है आगर फूल आते समय परियाप्त मातरा में जमीन में नमी नहीं होगी तो फूल में कमी हो जाएगी और पौधों के विकास में रुकावट आ जाएगी हाँ भया उसी बजाए से मिर्ची का फल जल्दी गिर जाता है हाँ दिदी खेत की नमी देखती हुए समय समय पर सिचाई करनी चाहिए ए बात तो ठीक है भया सिचाई के समय ए ध्यान रखते हैं कि पूरे खेत एक समन सिचाई हो सके हाँ दिदी पौणी एक जगा ज्यादा मातरा में जमा हो जाने के बाद पौधों को नुक्सान पहुचाता है ठीक उसी तरह दिदी खेत में किसी भाग में पौनी कम पहुचता है तो पौधों के विकास में कमी हो जाता है बिल्कुल भया सिचाई करते समय इन बातों का खास धियान रखनी चाहिए ठीक है अभी त में 10-15 दिनों के बीच में सिचाई करें। सड़ी के मौसम में 5-7 दिनों के बीच सिचाई करें। बारिश के मौसम में जरूरत अनुसार सिचाई करें। 10-15 दिनों में खेत में जीवामृत का प्रयोग करें। अब आने वाली वीडियो में मैं आपको कीट एवं रोग नियंतरन के बारे में बताऊंगी ये रही उसकी एक जलक झाली वीडियो में आपको कीट एक जलकी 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 एक ज